हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Fabric Patti, Pearls और लेस के साथ palazzo Pant का सबसे खूबसूरत डिज़ाइन बनाएंगे। बहुत ही इजी टिप्स के साथ बनाएंगे। तो चलिए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ना मैंने अपनी सेम palazzo Pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये पट्टी मैंने तीन इंच चौड़ी ली है और लंबाई में ना अपनी palazzo Pant के मोहरी के जितनी ही ली है। और इसकी उल्टी साइड पे ना ऐसे हमने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है। अब हमें ना इस पट्टी के ऊपर समोसा ट्रायंगल रख के स्टिच करने हैं। तो मैंने पहले से ही रेडी कर लिए हैं। मैं आपको बता देती हूँ आपने कैसे रेडी करने हैं। तो इन ट्रायंगल्स को बनाने के लिए ना आपने स्क्वायर में छोटे छोटे पीसेस कट करने हैं, ढाई इंच लंबे और ढाई इंच ही चौड़े। ये देखिए, ढाई इंच लंबा है और ढाई इंच ही ये चौड़ा है। बिल्कुल स्क्वायर में पीसीस कट करने हैं। उसे पहले ऐसे फोल्ड करना है और फिर ऐसे, और फिर से एक बार ऐसे फोल्ड करके ना इसे हमने प्रेस कर लेना है, फिर ये खुलेगा नहीं, ऐसे ही रहेगा। ऐसे ही ना हमने अपने सारे ट्रायंगल्स रेडी कर लेने हैं। अब हमने ना इन ट्रायंगल्स को ना ऐसे रखना है अपनी पट्टी के ऊपर ऐसे, और यहाँ पे ना आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सीधी सीधी सिलाई लगा लेनी है। एक ट्रायंगल हमें ऐसे रखना है और दूसरा ट्रायंगल ना हमें इसकी तरफ मुंह करके ऐसे ऐसे करके रखना है। ऐसे इसके ऊपर चढ़ा के रखेंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। अब हमने अगला ट्रायंगल ना एक पैर के गैप के ऊपर ऐसे रखना है और यहाँ पे ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है। दूसरा फिर से उसकी तरफ ही घुमा के और उसके ऊपर चढ़ा के ऐसे रखेंगे। बस ऐसे ही ना हमें दो दो ट्रायंगल्स का सेट बनाते जाना और सिलाई लगाते जाना है। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत ही इजी टिप्स के साथ आपको ये डिज़ाइन बनाने बताती हूँ ताकि जो बिगनर्स हैं उनके लिए भी आसानी हो ये वाले डिज़ाइन घर पे ही बनाने के लिए। तो मेरे ऐसे ही डिज़ाइंस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो एक तरफ ना सारे ट्रायंगल्स हमने ऐसे स्टिच कर लिए हैं। अब हमें ना दूसरी साइड पे भी ट्रायंगल्स ऐसे ही रखते हुए स्टिच करने हैं। जो दूसरी साइड के ट्रायंगल्स हैं ना वो हमने इसके सामने सामने ऐसे करके रखने हैं। ऐसे करके रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगाते जाएंगे। इस तरफ वाले ट्रायंगल्स का कोना ना हमने हल्का सा ऐसे इसके अंदर ऐसे डालते हुए सिलाई लगानी है। बस ऐसे ही ना हमें इस तरफ वाले भी सारे ट्रायंगल्स ना स्टिच कर लेने हैं। फ्रेंड्स, मेरे ऐसे ही खूबसूरत डिज़ाइन देखने के लिए मेरे Facebook पेज को फॉलो कर लीजिए। मैं हर रोज़ एक नई वीडियो Facebook पे भी डालती हूँ। तो दोनों तरफ के ट्रायंगल्स ना हमने ऐसे स्टिच कर लिए हैं। अब हमने ना इसके साइड में ये वाली लेस स्टिच करनी है। तो लेस को ना अपनी सिलाई के ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ पे लेस की किनारी को दबाते हुए सिलाई लगा लेंगे। एक तरफ हमारी ये लेस ऐसे स्टिच हो गई है। अब हमने दूसरी साइड पे भी ना ऐसे ही लेस को रखते हुए स्टिच कर लेना है।
तो दोनों तरफ हमने ये लेस को ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हमने ना ट्रायंगल्स के बिल्कुल सेंटर में ना सुई धागे के साथ एक एक टांका लगा देना है, इन ट्रायंगल्स को ना आपस में जोड़ते हुए ऐसे। इन दोनों ट्रायंगल्स को ना एक साथ जोड़ते हुए ऐसे टांका लगा लेना है ताकि ये खुले ना। अगर ये टांका आपका ऊपर की तरफ दिखाई दे रहा है ना तभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमने इसके ऊपर ना एक एक पर्ल पेस्ट कर ही देना है। ऐसे ही ना हमने सारे ट्रायंगल्स को आपस में जोड़ते हुए टांके लगा लेने हैं। तो अभी मैं आपको सारे ट्रायंगल्स को स्टिच करके दिखाती हूँ। तो सारे ट्रायंगल्स के बीच में ना हमने एक एक टांका ऐसे लगा लिया है। अब हमने इस पैटर्न को नीचे से फोल्ड करना है, तो उसके लिए ना मैंने सेम palazzo pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी रेडी की है। ये पट्टी ना मैंने दो इंच चौड़ी ली है। ये देखिए, ये पट्टी मैंने दो इंच चौड़ी ली है और इसकी उल्टी साइड पे ऐसे पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है और लंबाई में अपने पैटर्न के जितनी ही ली है। और दोनों तरफ से ना मैंने इसे आधा आधा इंच ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करके ना और फिर इसे ऐसे फोल्ड करके हमने प्रेस कर लिया है अच्छे से। अब हमने इस पट्टी को ऐसे खोल के रखना है और पैटर्न को ना इसके अंदर ऐसे दबाते हुए ऐसे लेस की सिर्फ किनारी को ही दबाएंगे और यहाँ पे एक टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो ऐसे हमने इस पैटर्न को ना नीचे से फोल्ड भी कर लिया है। अब हम इस पैटर्न को अपनी पैंट के साथ स्टिच करेंगे। पैंट को खोल के सीधा करके रखेंगे और पैटर्न को ना इसके ऊपर हमने ऐसे उल्टा करके रखना है। दोनों को बिल्कुल बराबर रखना और यहाँ पे ना हमने लेस वाली सिलाई के ऊपर ही सिलाई लगानी है। तो ये वाली सिलाई भी हमने ऐसे लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को नीचे की तरफ सीधा कर देंगे और यहाँ पे ना एक टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे ऐसे सिलाई भी लगा ली है और डिज़ाइन हमारा ये बनके तैयार हो गया है। और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना। अब हमने ना ट्रायंगल्स के कोने कोने में ना यहाँ पे एक एक पर्ल पेस्ट कर देना है फैब्रिक ग्लू के साथ। ये फैब्रिक ग्लू ना हमारी धोने से इजीली नहीं उतरती है, इसीलिए आप बिना टेंशन से ना इसके साथ पर्ल पेस्ट कर सकते हो। तो अभी मैं आपको ना सारे पर्ल यहाँ पे ऐसे पेस्ट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, सारे पर्ल हमने ऐसे यहाँ पे पेस्ट कर लिए हैं और ये सूख भी चुके हैं। डिज़ाइन हमारा ये बनके पूरी तरह से रेडी है। अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो ऐसे हमने इसे फिटिंग की सिलाई भी लगा ली है और देखिए कितना खूबसूरत और एकदम नया हमारा ये palazzo pant का डिज़ाइन लग रहा है ना। तो चलिए अभी मैं आपको इसे पहन के भी दिखाती हूँ।
पहनने के बाद हमारा एक खूबसूरत palazzo Pant का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी palazzo Pant पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए, साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.